नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, मैं प्रत्येक वीडियो में ये बोलता हूं कि अगर आप यूजी, पीजी, पीएचडी, एमफिल कुछ भी करते हो तो आप हमेशा से Central university को प्रेफरेंस में रखिए, क्योंकि Central university की जो वैल्यू है वो स्टेट यूनिवर्सिटी की कभी नहीं हो सकती। तो इसी कड़ी में मैं आप सभी के लिए खुशखबरी लेके आया हूं कि जो central university common entrance test यानी कि CUECT 2020 के फॉर्म आज 16 मार्च से भरना शुरू हो गए हैं। 31 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। इसमें टोटल 18 यूनिवर्सिटी शामिल हैं, जिसमें आप इसमें आप रैंकिंग के अकॉर्डिंग आपकी यूनिवर्सिटी को प्रेफरेंस में रख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम ए से लेके जेड तक बात करेंगे कि क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, सिलेबस क्या है, एंट्रेंस टेस्ट कैसे लगेगा, मतलब सभी बातें करेंगे। लेकिन उससे पहले आप कमेंट सेक्शन में जाके आप अपना सब्जेक्ट जरूर रख लेना। आप यूजी, पीजी, पीएचडी, एमफिल क्या कर रहे हो और उसका सब्जेक्ट लिख देना, ताकि मैं आपको एक बुक सजेस्ट कर सकूं जो आपके एंट्रेंस टेस्ट को 100% पास करा दे। ये मेरा निजी अनुभव, अपनी पीएचडी का अनुभव, कैरियर का जो एक्सपीरियंस है उसके आधार पर मैं आपको बताऊंगा। तो आप अपना सब्जेक्ट जरूर से लिख देना ताकि आप मजबूत हो जाओ। अब हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर, वहां पर जानेंगे कि ए से लेके जेड तक की तमाम जानकारी। तो चलिए
तो दोस्तों, हमारे सामने है नोटिफिकेशन CUECT का, यानी central university common entrance test का। सबसे पहले कुछ ज़रूरी चीज़ जान लेते हैं हम इस टेस्ट के बारे में। दोस्तों ये आप देख सकते हो 16 मार्च यानी आज से इसके फॉर्म भरे जा रहे हैं। इस समय खुल गई है खिड़की और इसका 11 अप्रैल इसकी लास्ट डेट है और इसका जो एडमिट कार्ड आ जाएगा वो है 18 मई को इसका एडमिट कार्ड आ जाएगा। मैं कुछ एग्जाम की डेट के बारे में बता दूं जल्दी जल्दी, हमें और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ जाननी है, जैसे कि जो अंडर ग्रेजुएट प्लस इंटीग्रेटेड जो कोर्स होते हैं, जैसे कि बीए प्लस बीएड, जो यूआई का मतलब होता है अंडर, यू का मतलब अंडर ग्रेजुएट और आई का मतलब इंटीग्रेटेड जो कोर्स है, दोनों को उन्होंने एक साथ लिख दिया। प्लस पीजी प्रोग्राम की जो एग्जाम होने वाली है वो 30 और 31 मई को होने वाली है, 30-31 मई को। मैं आपको ध्यान में बता दूं, जो यूजी और पीजी की जो एग्जाम है ऑफलाइन होगी, यानी कि वो ओएमआर सीट बेस होगी, ठीक है। जो भी दोस्त एग्जाम देना चाह रहे हैं हमारे रिसर्च प्रोग्राम के लिए या फिर पीजी प्रोग्राम के लिए, उनकी जो एग्जाम होगी वो जून 1 और 18 को होगी, यानी रिसर्च प्रोग्राम की एग्जाम होगी जो 8 जून को होने वाली है, आपके सामने दिख रहा होगा। और इसके अलावा जो रिजल्ट आएगा वो आएगा 26 जून 2020 को इसका रिजल्ट आ जाएगा। मैं आपको बता दूं, जो रिसर्च प्रोग्राम की चाहे एमफिल हो गया चाहे पीएचडी हो गया, इस तरह के जो कोर्सेज है उनकी जो एग्जाम होने वाली है वो ऑनलाइन एग्जाम होने वाली है, कंप्यूटर बेस्ड। अब हम जान लेते हैं कि फीस कितनी रखी गई है। मैं आपको बता दूं, जनरल, एसटी, जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में जो दोस्त आते हैं उनकी यूआई और पीजी प्रोग्राम की, यानी कि अंडर ग्रेजुएट या बीए या फिर बीएससी या फिर एमए एमएससी की कोर्स की है 800 फीस। और जो रिसर्च में जो काम करना चाहते हैं MPhil PhD, उनकी है हज़ार रुपये फ़ीस। साथ ही जो एस टी एस सी के दो दोस्त हैं उनकी तीन सौ पचास रुपये फ़ीस है, और वो अगर रिसर्च में आना चाहते हैं तो उनकी चार सौ पचास रुपये फ़ीस है, जबकि पी डब्ल्यू दोस्तों की कोई यहाँ पर फीस नहीं है। तो ये हमने बात कर ली फ़ीस की। अब अगली बात करते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि सिलेबस के बारे में और क्वेश्चन का पैटर्न क्या होगा। देखो, जो भी दोस्त बीए और उस इंटीग्रेटेड कोर्सों की बात करें उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले पार्ट ए, यानी पार्ट ए और पार्ट बी दो एग्जाम लगने वाली है। पार्ट ए में देखते क्या है कि लैंग्वेज आएगी जिसमें Hindi, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस यानी जीके आएगी, मैथमेटिक्स आएगी, एप्टीट्यूड आएगा और एंड स्किल आएगी, है ना, और कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन होंगे पच्चीस, ये कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन होने वाले हैं। अब आ जाते हैं पार्ट बी में, यानी पार्ट बी में क्या आएगा। पार्ट बी में जो, और, और मैं आपको बता दूं ये एग्जाम लगेगी ओ एम आर बेस, यानी ऑफलाइन एग्जाम होने वाली है आपकी। तो पच्चीस क्वेश्चन तो आपके जनरल आएंगे, सामान्य जो भी आते हैं, ठीक है। अब पार्ट बी में क्या आएगा, डोमेन नॉलेज, डोमेन नॉलेज यानी कि पिचित्र क्वेश्चन आएंगे जिसमें आपका सब्जेक्ट आएगा। और भी मैं डिटेल में वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए। अब देखो यहाँ से हम बात करते हैं जो भी लोग रिसर्च के लिए यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं, यानी MPhil PhD इन सब के लिए अप्लाई करने वाले, उनके लिए बता दूं कि जो पहला पेपर आएगा उसमें ध्यान देख लो, पहला पेपर में लैंग्वेज, जनरल अवेयरनेस आएगी, मैथमेटिक्स, एप्टीट्यूड, ये सब आएगी जो नॉर्मल आएगा, और इनके आपको पचास क्वेश्चन मिलेंगे, इनके जो मिलेंगे पचास क्वेश्चन। अच्छा, इसके बाद में जो सेकंड पेपर लगेगा वो आपका सब्जेक्ट लग, सब्जेक्ट का लगेगा, और ये एग्जाम ऑनलाइन होने वाली है। मैं आपको बता दूं किसी भी प्रकार की नेगेटिव मार्किंग आपकी इन एग्जामों में नहीं है, यानी कि CUCET की जितनी भी एग्जाम होने वाली है उसमें लिखा कि नो नेगेटिव मार्किंग, स्पष्ट रूप से लिख रखा है। इसका मतलब है कि कोई भी नेगेटिव मार्किंग किसी प्रकार की आपकी नहीं है। दोस्तों बात कर लेते हैं आपके सेंटरों के बारे में। मैं एग्जाम सिटी लिस्ट है, इसमें यू आई पी जी तो यानी कि आपका जो भी स्टेट होगा उस प्रमुख शहरों में इसका सेंटर होगा, तो आपको चिंता कोई बात नहीं है। आप जिस भी सिटी के आसपास रहते हो, आपका जिला होगा या फिर आपका जो भी राज्य की राजधानी होगी, वहाँ इसका सेंटर जरूर आएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो अट्ठारह पूरी टोटल अट्ठारह यूनिवर्सिटी शामिल होने वाली हैं, उसमें से चौदह सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। आप इनको प्रेफरेंस में अपने फॉर्म भरते हुए अच्छे से रखना। आप जिस भी शहर डिस्ट्रिक्ट आपके लिए लगता है कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यूनिवर्सिटी, उसी के अकॉर्डिंग उसकी आप प्रेफरेंस देना। इसके अलावा चार स्टेट यूनिवर्सिटी को इस टेस्ट के अंदर शामिल किया गया है, जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ आंध्र प्रदेश है, गुजरात है, हरियाणा है, जम्मू है, झारखंड है, कर्नाटका है, कश्मीर है, केरला है, उड़ीसा है, पंजाब है, राजस्थान है, साउथ बिहार है, तमिलनाडु, ये सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं। इसके अलावा ये स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि पहले आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी प्रेफरेंस दीजिए, उसके बाद में आप स्टेट यूनिवर्सिटी को प्रेफरेंस में दे सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको ये डेट बताई दी है कि इंपॉर्टेंट इसके सोलह मार्च से लास्ट डेट, यानी आज से भरे जा रहे हैं फॉर्म, और ग्यारह अप्रैल इसकी लास्ट डेट है, मैं आपको बता चुका हूँ। और बात बताना चाहूँगा कि ये जो एंट्रेंस टेस्ट होने वाला है वो केवल और केवल इंग्लिश मीडियम में होगा।
तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये केवल और केवल इंग्लिश मीडियम में होने वाला है। अगर आप Hindi, संस्कृत या फिर हमारे देश की जितनी भी लैंग्वेज हैं अगर उनसे दोगे तो ये Hindi में मिल जाएगा आपको। इसके अलावा हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स जितने भी पेपर आते हैं, जितने भी सब्जेक्ट हैं, साइंस के जितने भी, बॉटनी, जूलॉजी जितने भी सब्जेक्ट हैं, उन सब के इंग्लिश में होने वाली है, केवल इंग्लिश में होने वाली है एग्जाम। तो इस बात का ज़रूर से आप ध्यान रखना। अगर कोई Hindi साहित्य से है तो उसका Hindi में मिलेगा, अगर कोई संस्कृत साहित्य है तो संस्कृत में मिलेगा, लेकिन और बाकी के जो सब्जेक्ट हैं उनका सबका पेपर इंग्लिश में होने वाला है।
दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। आपने अपना कमेंट भी कर दिया होगा क्या सब्जेक्ट है आपका, आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक रुको मत, थको मत, डटो मत, हटो मत। नमस्कार, जय हिंद।